हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? फाइनली एक बड़ा अपडेट आ चुका है iOS 16.1 और इस अपडेट का बहुत ज्यादा इंतजार था और मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि 24 अक्टूबर को रात को आप लोगों को जो अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा। कल रात को अपडेट आ गया। थोड़ा सा लेट वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों के लिए जो एक इंपॉर्टेंट चीज टेस्ट करनी थी वो थी Battery life. टेस्ट ऑलमोस्ट हो चुके हैं, मतलब कंप्लीटली तो नहीं हुई ऑब्वियसली, और टाइम चाहिए, बट फिर भी आइडिया मिल गया। पुराने आईफोन है 13 पे भी चेक किया, 11 पे भी चेक किया, 10 पे भी चेक किया एंड ऑब्वियसली जो नई 14 सीरीज है उस पर भी मैंने टेस्ट किया है। तो सबसे पहली चीज यहाँ पे क्या है कि आप लोगों को अपडेट देखने के लिए मिल गया और अपडेट size की अगर मैं बात करूं 1.47 जीबी का आप लोगों को जो अपडेट देखने के लिए मिलता है और ये वेरी कर सकता है। अगर आपके पास पुराना आईफोन है या फिर लेटेस्ट आईफोन है तो ये वेरी कर सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, 1.41 भी हो सकता है या फिर 1.51 भी हो सकता है, तो ये वेरी कर सकता है, उसकी आप लोग जो है टेंशन मत लेना। नेक्स्ट चीज यहाँ पे कि आप लोगों को कौन से सपोर्टेड devices देखने के लिए मिलते हैं, तो आईफोन 8 एंड अबव, मतलब आईफोन 8 से लेके 14 pro max तक आप लोगों को जो है 16.1 का अपडेट देखने के लिए मिलेगा, including iPhone SE 2 and SE 3, तो वो भी इसके अंदर जो है इंक्लूडेड है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कि क्या Features है। तो सबसे पहली चीज जो आप लोगों को एक बड़ा फीचर देखने के लिए मिलता है वो ये है कि यहाँ पे कि जो आपकी बैटरी है, जो आप लोगों को दिख रहा था कि बैटरी फुल दिख रही थी और यहाँ पे जो नंबर्स दिख रहे थे, मतलब अगर 30% है तब भी यहाँ पे बैटरी जो है वो फुल दिखा रहा था, बट फाइनली यहाँ पे जो है ये एप्पल ने ये चीज चेंज कर दी है और अब आप लोगों को जो है यहाँ पे फुल नहीं, जितनी Battery life होगी, जितनी आपकी battery percentage होगी उस हिसाब से आपको यहाँ पे जो है दिखाएगा। तो ये एक पहली अच्छी चीज है जो हम लोगों को फाइनली देखने के लिए मिली है। सेकेंड चीज, iPhone 11, 10, 12 mini, 13 mini में जो है बैटरी यहाँ पे परसेंटेज नहीं दिखा रहा था, बट फाइनली अब वो भी एप्पल ने जो है अपडेट पुश कर दिया है और आप लोगों को अब सभी पुराने फोन्स में जो है फाइनली battery percentage देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर है यहाँ पे iCloud share photo library. अब आप कभी भी फोटो क्लिक कर रहे हो या फिर कोई भी आपकी फोटो यहाँ पे पड़ी हुई है iCloud में, आप उसको जो है इजीली शेयर्ड एल्बम या फिर शेयर्ड लाइब्रेरी में डाल सकते हो। मतलब जो भी आपकी फैमिली में मेंबर्स आपने ऐड कर रखे होंगे उनके पास वो फोटो इजीली जो है ट्रांसफर हो जाएगी, वो भी वो फोटो को जो है देख पाएंगे। तो आपको मतलब थोड़ा बहुत ध्यान से देख के जो है चीज करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आप लोग सिंपली जो है सेटिंग्स में भी जा सकते हो, iCloud में भी जा सकते हो। iCloud में जाने के बाद आपको यहाँ पे जो है सिंपली फोटोज में जाना है और फोटोज में आपको नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा शेयर्ड लाइब्रेरी का। तो यहाँ पे इसको जो आप सेटअप कर सकते हो और आप जब फोटो क्लिक भी करोगे तब भी आपको यहाँ पे जो है ये ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। जो भी फोटो आप क्लिक करोगे और फोटो क्लिक करने के बाद आपको ऊपर जॉब पे जो है ये ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, ये शेयर्ड लाइब्रेरी का ऑप्शन है और इससे आप लोग जो है इजीली सारा कुछ ऑपरेट कर सकते हो और आपकी सारी फोटोज जो है आपके फैमिली या फ्रेंड्स जो भी आप लोगों ने ऐड कर रखे हैं उनके साथ शेयर हो जाएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर जो मेरे को पर्सनली बहुत ज्यादा अच्छा लगा वो है यहाँ पे live activities का। ये थोड़ी सी बैटरी कंजम्पशन कर सकता है बट मेरे को ऐसा लगता है कि ये जो है इंपॉर्टेंट भी है। लॉक स्क्रीन में आप लोगों को बहुत सारा कुछ देखने के लिए मिलेगा। अब फॉर एग्जाम्पल अभी कोई स्कोर चल रहा है, इंडिया पाकिस्तान का मैच है या फिर आने वाले जो भी मैचेस हैं, आपको उसमें जो है लाइव स्कोर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगर वो particular application for example Cricbuzz है या फिर कोई भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन है, अगर आप उसमें स्कोर देख रहे हो, अगर वो लाइव एक्टिविटी सपोर्ट करती है तो आपको जो है अपनी लॉक स्क्रीन पे सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे जो है अगर मैं बात करूँ तो एप्पल ने सिर्फ यहाँ पे जो है क्लॉक के अंदर टाइमर आप लोगों को अभी दे रखा है।
मतलब यहाँ पे जो है live activities चलेगी। मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे जो है टाइमर चला है और आप लोग यहाँ पे देखोगे कि लॉक स्क्रीन पे टाइमर चल रहा है। तो यहाँ पे जो है ये चीज़ एप्पल ने परफेक्टली करी और मेरे को लगता है कि ये बहुत ज़्यादा हम लोगों की हेल्प करेगी। लॉक स्क्रीन में से जो आप लोग सारा कुछ देख पाओगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे एक मतलब फीचर तो नहीं है लेकिन चेंज हुआ है। जब भी हम लोग स्क्रीनशॉट लेते हैं, स्क्रीनशॉट में जब आप क्लिक करते हो, आप डन पे क्लिक करते हो, तो पहले जो मेन्यू आता था वो नीचे से आता है, लेकिन अब जो यहाँ पे ये टॉप लेफ्ट से आप लोगों को एक पॉपअप देखने के लिए मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड में सेव टू फोटोज, फाइल्स वगैरह, तो वो आप लोग जब यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। तो मेरे को लगता है कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों को बतानी चाहिए। उसके बाद एक और चीज़ है यहाँ पे, जो लोग 14 प्रो 14 pro max use कर रहे हैं, जिनके पास यहाँ पे डायनेमिक आइलैंड है, वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आपने एक डार्क वॉलपेपर यूज कर रहे हो तो आप लोगों को जो है यहाँ पे डायनेमिक आइलैंड या फिर आप कुछ भी बोल सकते हो, वो आपको प्रॉपरली विजिबल नहीं होता था। बट अब आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे आपको एक आउटलाइन देखने के लिए मिलेगी पर्टिकुलर कलर में। अभी मैं एक डार्क वॉलपेपर यूज नहीं कर रहा तो शायद आप लोगों को दिखेगा नहीं, बट स्टिल यहाँ पे जो एप्पल ने ये अपडेट पुश कर दिया एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है मेरे हिसाब से, एक अच्छी चीज़ है। और एक लास्ट चीज़, एक सिक्योरिटी इसके अंदर जो है अपडेट भी है, जिसकी वजह से आप लोगों को 16.1 को डाउनलोड करना भी चाहिए। तो ये सिक्योरिटी अपडेट इसके अंदर जो एक और आया है, एप्पल ने यहाँ पे जो है मेंशन किया है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगेन वो है Battery life कैसी रही है। तो मैं 14 प्रो और 14 pro max की अगर बात करूं तो बहुत ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस है। मतलब मेरे को यहाँ पे जो है Performance भी अच्छी लगी और Battery life की अगर मैं बात करूँ तो मेरे को अच्छी लगी। मतलब अभी तक ड्रेन वगैरह उस लेवल का नहीं और जो पहले हो रहा था। तो 16.1 डेफिनेटली 14 प्रो 14 pro max के लिए अच्छा है। और मैं live activities अभी यूज़ तो नहीं किया, बट स्टिल अगर मैं बोलूँ ऑन गोइंग थोड़ा बहुत अगर रहेगा भी तब भी इतनी बैटरी आप लोगों की जो है नहीं होने वाली। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ अगर मैं बात करूँ पुराने आईफोन की, मैंने 11 पे स्पेशली ट्राई किया और 13 पे मैंने जो है मतलब 3-4 घंटे फ़ोन यूज़ किया 16.1 update करने के बाद, तो सिग्निफिकेंटली इंप्रूव हुई है। टोटली मैं नहीं बोल सकता बट इंप्रूव येस हुई है। और अगर आप लोग अभी थोड़ा और टाइम दोगे, सारे ऐप्स अपडेट कर लो ऐप स्टोर से प्रॉपरली, मतलब फोन को जो है टिल डेट अपडेट कर दोगे तो आपकी Battery life पक्का इंप्रूव हो जाएगी। और मैं बोलूंगा कि अभी 16.1 में फॉर now battery life जो है अच्छी खासी इंप्रूव हुई है और मेरे को अभी तक कोई प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिली। बाकी आप लोग भी जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है Performance. तो Performance वैसे मैंने आप लोगों को बोला था कि इंप्रूव हो गई है यहाँ पे Performance, और मेरे को एक अच्छा अपडेट मतलब ये लग रहा है 16.1 Performance सिग्निफिकेंटली इंप्रूव हुई है। और मेरे को यूज करने में मतलब आप थोड़ा बहुत लग रहा है कि यस 14 pro max use कर रहा हूँ and same goes with iPhone 13, थोड़ा स्मूथ हो गया है। और एक लास्ट क्वेश्चन बहुत सारे लोग पूछते हैं 16.1 में अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। डेफिनेटली करो, Battery life पहले से इंप्रूव हुई है, ड्रेन नहीं होगी, टेंशन मत लो, मैं प्रॉमिस आप लोगों को कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो है अब इसको 10-12 घंटे यूज कर लिया iphone 13 में भी, 11 में भी और 14 में भी, तो मैं आप लोगों को जो है ये चीज़ बोल सकता हूँ। और सेकेंडली सिक्योरिटी अपडेट है तो वैसे भी आपको जो है डाउनलोड करना चाहिए 16.1, क्योंकि सिक्योरिटी अपडेट एप्पल ने पुश किया है तो आपके फ़ोन के बेनिफिट के लिए है, तो डाउनलोड करो। बाकी जो इंपॉर्टेंट Features है वो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, स्पेशली battery percentage, तो डाउनलोड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इतनी मेरी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.